अस्सलाम वालेकुम आज हम chickentikka बनाएंगे, वो भी रेस्टोरेंट स्टाइल में और घर पे बनाएंगे इजी मसालों से और झटपट में ही बन जाएगा। चलिए आइए इसको स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने चेस्ट के दो बड़े पीस लिए हैं और इनको अच्छे से वॉश करके ऐसे कट लगा लिए हैं डीप डीप से, ताकि हमारी मैरिनेशन जो है अंदर तक जाए। तो अब हम एक बाउल लेंगे, उसमें दो से तीन चम्मच इसमें दही ऐड करेंगे। दही ऐड करके हम इसमें स्पाइसेस ऐड करेंगे। एक चम्मच लाल मिर्च, ए, ए, डेढ़ चम्मच नमक और एक चम्मच हल्दी और दो एक चम्मच हम कुटा हुआ ज़ीरा धनिया और एक चम्मच गरम मसाला, इन सबको ऐड कर देंगे। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच चाट मसाला और थोड़ी सी मेथी और थोड़ा सा मीट टेंडर और कलर, फूड कलर, येलो कलर का वो डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करके अब इसमें मैं एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करूंगी। एक चम्मच ही इसमें हम लेमन जूस ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक से डेढ़ चम्मच हम भुने हुए बेसन का ऐड करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करके अब हम इसकी मैरिनेशन करेंगे। चिकन की मैरिनेशन इसलिए ज़रूरी होती है कि ताकि चिकन के मसाले जो हैं वो अंदर तक बिल्कुल रच जाएं और इसको हम बहुत अच्छे से मैरिनेशन करेंगे और इसके कट के अंदर भी बिल्कुल अच्छे से करेंगे। जब तक मैं इसको मैरिनेशन करती हूँ, जो टिकटॉक से देख रहे हैं वो फॉलो करें, लाइक करें, मेरी पोस्ट करें और अगर मेरी वीडियो पसंद आती है तो ऐड टू फेवरेट करें। अब हम इसको ओवरनाइट के लिए रख देंगे। अगर आज जल्दी हो तो कम से कम तीन से चार घंटे लाजमी इसको मैरिनेशन करके रखें। और ये देखें बहुत अच्छी मैरिनेशन हो चुकी है। अब हम एक पैन लेंगे, उसमें एक से दो चम्मच ऑयल डालेंगे और अच्छे से ग्रीस करेंगे और इसको हम स्टीम में रखेंगे। इसकी हम जो चिकन वाली ज़्यादा चिकन वाली साइड है वो नीचे रखेंगे और इसको जो मसाला बचेगा वो भी ऊपर अप्लाई करके इसको ढक्कन लगा के तीन से चार मिनट हम फ्राई इसको स्टीम देंगे। तीन से चार मिनट के बाद हम इसकी साइड जो है वो चेंज कर देंगे। ये देखें एक साइड पे इसका कितना ज़बरदस्त सा कलर आ गया है। अब हम तीन से चार मिनट दोबारा इसको स्टीम पे रखेंगे। तीन से चार मिनट स्टीम के बाद हम इसको देखेंगे। ये देखें चिकन हमारा तकरीबन बिल्कुल गल चुका है। अब हम इसको एक नेक्स्ट स्टेप करेंगे। इसके लिए मैं एक चम्मच मैदा लूंगी और इसमें पानी डाल के हम इसका इसकी अच्छी सी लेप बना लेंगे और इसके चिकन डाल के इसको अच्छे से इसके ऊपर डिप करेंगे। अच्छे से इसके ऊपर ये लगा के हम इसको ऑयल में फ्राई करेंगे ताकि इसका बहुत ज़बरदस्त सा कलर आ जाए। जब तक मैं फ्राई करती हूँ, जो मुझे यूट्यूब से देख रहे हैं वो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकॉन के बटन को भी दबा लें ताकि नई वीडियो इजीली मिल सके। ये हम सिर्फ एक से दो मिनट ही फ्राई करेंगे दोनों साइडों को। अब इसको हम निकाल के स्टेन कर लेंगे ताकि ऑयल, एक्स्ट्रा ऑयल जो है वो निकल जाए। अब हम इसको डिश आउट करेंगे। ये देखें कितना ज़बरदस्त सा हमारा चिकन तैयार हो गया है। चिकन हमारा अंदर तक से कुक हो गया है और ये बहुत ही मज़ेदार और जूसी बन के तैयार हुआ था। आप लोग भी ट्राई करिए करके लाजमी बताइएगा कैसे बना है।
और कमेंट।
इसी के साथ इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।